नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में, आपके साथ मैं पूनम।
नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी के प्रमुख शरद पवार ने कहा कि उन्हें 22 जनवरी को होने वाले राम मंदिर के उद्घाटन में नहीं बुलाया गया है। उन्होंने कहा कि भाजपा राम मंदिर के नाम पर राजनीति कर रही है। पवार ने कहा कि भाजपा के पास लोगों का समर्थन पाने के लिए कोई ठोस आधार नहीं है, इसलिए ऐसा लग रहा है कि भाजपा राम मंदिर का इस्तेमाल करके लोगों को बांटने की कोशिश कर रही है। ये समझ नहीं आ रहा कि भाजपा इस मुद्दे को राजनीति के लिए या व्यावसायिक मतलब के लिए इस्तेमाल कर रही है। हालांकि हम खुश हैं कि मंदिर बन रहा है, जिसके लिए बहुत लोगों ने दान दिया है। राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में बंगाल की सीएम mamtabanerjee शामिल नहीं होंगी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक tmc की ओर से कार्यक्रम में कोई शिरकत नहीं करेगा। हालांकि tmc की ओर से आधिकारिक तौर पर इस बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है। वहीं पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह हेल्थ इशू की वजह से इवेंट में हिस्सा नहीं लेंगे। मंदिर ट्रस्ट ने कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी और राहुल गांधी को भी निमंत्रण भेजा है। हालांकि इन नेताओं ने भी अभी तक कार्यक्रम में शामिल होने के लिए हामी नहीं भरी है। सीपीआई के महासचिव सीताराम येचुरी ने रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण ठुकरा दिया। उन्होंने कहा, धर्म व्यक्तिगत पसंद है, जिसे राजनीतिक लाभ के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। उनकी पार्टी ने एक्स पर पोस्ट कर धार्मिक कार्यक्रम को स्टेट स्पॉन्सर्ड इवेंट बनाने के लिए भाजपा और आरएसएस की निंदा की। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सहित 6000 दिग्गज शामिल होंगे, जिनमें 4000 संत और करीब 2200 मेहमान हैं। इस दौरान छह दर्शनों के शंकराचार्य और करीब 150 साधु संत भी मौजूद रहेंगे। कार्यक्रम में करीब 25 लाख लोग शामिल हो सकते हैं।
इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।